तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं state Gauss's theorem of electrostatics. आज हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मींस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एक थ्योरम है जिसका नाम है Gauss's theorem, जो सबसे इम्पोर्टेंट थ्योरम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। सबसे अगर ज़्यादा इम्पोर्टेंट थ्योरम है वो है Gauss's theorem. तो आज हम लोग इसी पे चर्चा करेंगे और हम लोग ये भी जानेंगे कि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये क्वेश्चन जो है Gauss's theorem से रिलेटेड क्वेश्चन बोर्ड में हर साल पूछा जाता है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है state Gauss's theorem of the electrostatics. तो सबसे पहले हमें डिफाइन करना है Gauss's theorem को कि Gauss's theorem होते क्या है। अगर इसको डिफाइन करें तो ये कहा गया है the amount of total electric flux over closed surface is one by epsilon naught times of the total electric charge enclosed by surface. Means अगर हम लोग इसको सीधे सीधे समझें तो Gauss's theorem का कहना था कि जो electric flux होता है ना, electric flux क्या होता है, total charge upon epsilon naught, total charge upon epsilon naught. तो अगर हम लोग एक एग्जांपल के थ्रू इसको समझना चाहें तो अगर ये सरफेस ले लें, फॉर एग्जांपल ये क्या अपना गॉसेस सरफेस, गॉसियन सरफेस है, इसको क्या बोलेंगे, गॉसियन सरफेस। गॉसियन सरफेस क्यों? क्योंकि गॉसेस जो थ्योरम है वो हमेशा क्लोज सरफेस के लिए डिफाइंड होता है। तो हम लोग ये क्या कर, कंसीडर कर लिए, गॉसियन सरफेस। और जो गॉसियन सरफेस है, गॉसियन सरफेस के अंदर में अपने पास टोटल फोर चार्जेस है, Q one, Q two, Q three and Q four. अगर हम लोग यहाँ से electric flux जानना चाहें तो क्या होगा, टोटल चार्ज कितना होगा, अल्जेब्रिक सम, सबका एडिशन होगा, Q one plus Q two plus Q three plus Q four, ये टोटल चार्ज है अपॉन एप्सिलॉन नॉट। जब भी हमें कभी भी electric flux निकालना है तो क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर हमें इसका electric flux निकालना है तो हमें एक सरफेस कंसिडर करना होगा जिस सरफेस का नाम है गॉसियन सरफेस। तो यहाँ का electric flux कितना होगा, टोटल चार्ज कितना है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो जब भी Gauss's theorem के बारे में चर्चा हो, Gauss's theorem को डिफाइन करने कहा जाए तो आपको यही डेफिनेशन लिखना है, the amount of total electric flux over close surface is one by epsilon naught times of the total electric charge enclosed by the surface. One by epsilon naught times the total electric charge enclosed by the surface means total charge in closed surface, closed surface upon epsilon naught. Total charge in close surface upon epsilon naught. Close surface के अंदर के यहाँ कितना चार्ज है, अगर हम लोग ये एग्जांपल को देखें तो इस एग्जांपल में क्लोज्ड सरफेस के अंदर कितना चार्ज है, Q one, Q two, Q three, Q four है। तो टोटल चार्ज को हम लोग क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे और एप्सिलॉन नॉट से डिवाइड कर देंगे, तो हम लोग को क्या मिल जाएगा, electric flux.
तो और दूसरी बात, electric flux का अगर कभी यूनिट पूछा जाए तो इसको हम लोग दो यूनिट के टर्म में बोल सकते हैं। <clears throat> Electric flux का दो यूनिट होता है। Electric flux का पहला यूनिट होता है newton metre square per coulomb और दूसरा यूनिट जो होता है वो होता है वोल्ट मीटर। फर्स्ट यूनिट है newton metre square per coulomb और सेकेंड यूनिट क्या होगा, वोल्ट मीटर, ठीक है।